म्यूजियम औफ फ्यूचर क्यों बन रहा है कौतू हल का विशय ये है म्यूजियम औफ फ्यूचर यानी भविशय का अजायब घर इस इमारत का फ्रेमवर्क आयोता कार 2400 स्टील की छड़ों से तैयार किया गया था ये धाचा पिछले साल नवंबर में तैयार हुआ था तब से अब तक केवल इस धाचे के उपर पैनल लगाने का काम चल रहा है ये संग्रहाले एक साल में खोला जाना है और इसे बनाने की जो रफ्तार है उससे आशंका पैदा होती है कि ये वक्त पर तैयार हो भी पाएगी या नहीं लेकिन इमारतें बनाने वालों को पका यकीन है कि वो अक्तूबर 2020 तक म्यूजियम अफ फ्यूचर को जनता के लिए खोल देंगे उसी समय दुबाई में वर्ल्ड एक्स्पो होने वाला है म्यूजियम अफ प्यूचर के कारेकारी निदेशक लेथ कारल असन कहते हैं कि इस इमारत का आकार आखों जैसा है कारल असन ये मानते हैं कि इमारत का आकार ऐसा कुछ खास नहीं है जो लोगों को बहुत आकरशित करे इस बिल्डिंग को बनाने का ठेका 2015 में दुबाई की ही एक कमपनी के लार डिजाइन को मिला था उनका कहना है कि इमारत का जो ठोस हिस्सा है वो हमारे मौजूदा ग्यान को दर्शाता है वहीं भीतर का जो खालेपन है वो उन चीजों का प्रतीक है जो हम नहीं जानते यानि हमारा मुस्तबिल सयोक अरब हमीरात तेजी से तरक्की कर रहा है यहां सेकडों इमारते बन रही है इन सभी में ये म्यूजियम अफ प्यूचर बिल्कुल अलग नज़राता है क्या है म्यूजियम अफ प्यूचर की खासियत धाजिक के ऊपर जो पैनल लगाएडा रहे हैं उन में अरबी भाषा में कुछ लिखा हुआ है हाला कि इसके निर्माताओं ने ये नहीं बताया कि अरबी में लिखा क्या है लेकिन सुत्रों के मताबिक ये दुबाई के शासक शेख मुहमद बिन राशिदल मक्तूम की लिखी हुई कविताएं हैं हाथ से लिखी हुई ये कविताएं म्यूजियम की खिड़कियों का भी काम करेंगी दिन में इनके जरिये रोशनी छन कर भीतर जाया करेगी वही रात में अंदर की रोशनी बाहर निकल कर इसे अन्भुत मंजर की शकल देगी म्यूजियम अफ फ्यूचर की उचाई 88 मीटर है इसमें रोशनी के लिए 14 किलो मीटर लंबी ए लीडी लाइट्स लगाई जा रही है कैसे बना इंजिनियरिंग का यह नमूना हाथ से लिखी ये कविताएं और इस इमारत के आकार ने बनाने वालों के लिए बहुत बड़ी चुनावती खड़ी की है हर स्टील फ्रेम हर पैनल को खास तरह से ही काटा जा रहा है क्यूंकि ये सामाने आकार नहीं है कि प्रेम लाकर लगाया और उसके उपर पैनल जड़कर इमारत तयार कर दी इस इमारत को बनाने में प्रमुक सलहकार ब्रिटेन की ब्यूरो हैपोल्ड इंजिनियरिंग फर्म है कमपनी के आर्किटेक का कहना है कि इस इमारत का डिजाइन बिल्डिंग इनफॉर्मेशन मॉडलिंग यानि बिम से तयार किया गया है ये डिजाइन आर्टिपिशल इंटेलिजेंस की मदद से तयार किया जाता है ताकि हर मोड, हर पेंच और हर घुमाफ का सटी अनुमान लगाया जा सके बिम एक 3D मॉडल पर काम करता है व्यूरो हैपोल्ड इंजिनियरिंग के टोबाइस बली कहते हैं कि रेखागनित की मदद से ये खास डिजाइन तयार करना कम उबेश ना मुम्किन था हमें सब कुछ डिजिटल तरीके से करना था अगर हम हाथ से डिजाइन बनाते तो सोचते कुछ और बन जाता कुछ चौर इस तरह से बनाना भी मुश्किल था तकनीकी मदद से ही ये इमारत हम इतनी आसानी से बना पा रहे हैं पहले प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने इस बिल्डिंग का दो डी मॉडल तयार किया इसके लिए प्रोजेक्ट में शामिल सभी लोगों को पहले बिम को अच्छे से समझना पढ़ा सबसे पहले कम्प्यूटर की मदद से इस डिजाइन के मुश्किल पे चोख हम से निपटने की कोशिश हुई बारीक से बारीक बदलावों को कम्प्यूटर पर ही आज माया गया इसमें काफी वक्त लग गया हाला कि इन्हें नंगी आँखों से नहीं देखा जा सकता लेकिन इमारत का धांचा तयार करने में मिलिमीटर भर का फर्क भी चुनौती बन सकता था इसके बाद मशीन की ही मदद से स्टील का फ्रेम तयार किया गया इसके कंप्यूटर डिजाइन पर आर्टिपिशल इंटेलिजेंस की मदद से काम किया गया स्टील की बनी आयत अकार बीमों की मदद से इमारत को आकार देने की कोशिश की जा रही थी